हेलो दोस्तों कैसे आप सब उमिद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे तो हम आचुके हैं आप लोगों के लिए एक और नए वीडियो लेकर जिसमें हम आप लोगों को टाफ 5 बालूट की लोई स्टोरी वाली मूवी के बार में बताने वाले हैं जिसे आप लोगों को एक बार जरूर देखना चाहिए इसे पहले हमने साउट की टाफ 5 लोई स्टोरीयल मूवी पर भी एक वीडियो बनाया है अगर आप लोगों ने उस वीडियो को मिस कर दिया होगा तो आप हमारे चानल पर जाकर उसे देख सकते हैं और हमने अपने चानल पर बहुत सारी मूवी अपडेट और जानकारी पर भी वीडियो बनाया है तो आप लोग इन वीडियो को जरूर एक बार चेक आउट करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब ही कर लें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं नमबर फाइफ पर जब मूवी है उस मूवी को नाम है रह चेडियम यानि की रहना है तेरे दिल में यहां मूवी जो है वहाँ एक ड्रामा एंड मुजिकल मूवी है दो घंटे चालिस मिनट लंबी इस फिल्म में आप सबको बर्पूल लव रोमान्स देखने को मिल जाएगा गौतव की निर्दसन में बनी इस मूवी में आप सबको मुख्य भूमिका में दिया मिर्जा आर्मादवन सेफ अलिकान और अनपम खेड़ देखने को मिल जाएग अब इन तीनों के बीच में जो नोग छोख है वो आप सबको बहुत ही ज्यादा इंप्रेस करने वाली है खासकर जो आर्मादवन वार अप्ले किया गया मैडी का जो करेक्टर है वो कुछ जादा ही आप लोगो पसंद आएगा मुवी को एक बार जलूर देखिए या मुव है लव आजकल 2009 में आई इस मुवी में आप सबको फुल रोमैंस और लोई स्टोरी देखने को मिल जाएगा दो घंटे और आट मिनट की रंटाइम वाली इस मुवी को इम्तियाज अली ने डिरेक्ट किया है और प्रितम सलीम सुलेमान ने मुजिक दिया है इस मुवी में हम लवर की कहानी को दिखाया जाएगा जिरके बीच ब्रेक अप हो जाता है मुवी का जो प्लाट है वो भले पुराना है मगर यह मुवी की जो स्टोरी है वो आपको आज वाली फील दिलाने में काम्याब हो जाएगी मुवी बहुत ही अच्छी है इसे आप एक बार जरूर द पारी ने निर्देश किया है मुवी में हमें लीड रोल में राजकुमार राव आईसमान खुराना और पंकस्तिर वाड़ी जैसे मजह हुए का लकार देखने को मिल जाएंगे बात करें मुवी की स्टोरी की तो मुवी में हमें बिट्टी चिराग और प्रितम की आनी को दि देशा के रूप में उस पर चिपका देता है कहानी में ट्विष्ट तब आता है जब बिट्टी इस पुस्तक को पड़ती है उस तक में जो लिखा है बिट्टी से जुड़ी हुई है अब कहानी में आगे क्या होगा ये तो आप लोगों को मुवी देखने पर ही पता चले मुवी को एक बार जरूर देखिए इसमें जो राज्क मर राव ने एक्टिंग किया है वो आप सब का दिल जीत लेगा मुवी को 18 अगस्त 2017 में अल वर्द इंडिया रिलीज किया गया था आमडी पर इस मुवी को 7.5 की ब्लाव पास्ट रेटिंग हासिल और 91% गूगल उसे ने इस मुवी को पसंद किया है नमबर दो ये मुवी है ऐ दिल है मुस्किल एक रोमांस मुजिकल जोनर वाली इस मुवी को करण जोह ने डिरेक्ट किया है मुवी में आप सब को मुख्य अनुसका सर्म, रनवी कपूर, एस्वरिया राइबच्चन और फवाद खान देखने को मिल जाएंगे और इस फिल्म में थोड़े टाइंग के लिए क्यम्यों रोल करते हुए सारुक खान और आलिया बट को भी दिखाया जाएगा कहानी दो दोस्त अली जे जो एक सोतंत्र है 28 अप्टुबर को 2016 में मुवी को रिलीज किया गया था, IMD उपर 5.8 आउट अप 10 के एवरेज सी रेटिंग हासिल और 70 परसेंट भूगर यूजर निस मुवी को पसंद किया है, यहाँ एक वन टाइम वाच मुवी है, इसे एक बार ज़र देखिए, नंबर एक पर जो मु और सीमा पवाल देखने को मिल जाएंगे, बात करें मुवी की कहानी की, तो मुवी में दिखाए जाएगा कि फ्रेम नाम की लड़के जो पढ़ाई छोड़ चुका है और उसकी साधी हो जाती है, एक पढ़ी लिखी मगर मोटी लड़की से चिन का नाम हता है संध्या, फ्र पर इस मुवी को 7.5 की रेटिंग असील और 84% गुगल इसन ने इसे पसंद किया है, तो दोस्तों आज का वीडियो यही तक था, इस लिष्ट में से आप कौन से मुवी देखने माले है, या फिर आप लोगों ने इन में से सभी मुवी को देख लिया है, तो इन में से कौन स इसे वीडियो में तब तक के लिए अपने ध्यान रखिए, बाय बाय